Good evening to everyone. आज हम स्टार्ट करते हैं 20 most important MCQ based on Jammu and Kashmir and Ladakh history. तो फर्स्ट है which Ladakhi king set up the first paper mill in Ladakh. किसके शासनकाल में जो पेपर मिल लद्दाख में सेटअप किया गया था? तो उस समय किसका शासनकाल था? न्यामी नमग्याल का। न्यामी नमग्याल के समय जो पहला पेपर मिल स्टार्ट किया गया था लद्दाख में। तो आंसर हमारा रहा B. Under whose reign the kingdom of Ladakh went under the control of Afghan. Afghan के कब्जे में लद्दाख आ गया था, उस समय किसका शासनकाल था? तो किसका शासनकाल था उस समय जब अफगानों ने लद्दाख पर कब्जा कर लिया था? तो किसका था? सिवांग नमग्याल। जो सिवांग नमग्याल है उस समय जो अफगानों ने कंट्रोल कर कब्जा कर लिया था लद्दाख के ऊपर। Which treaty ended the conflict between the Sikh and the Tibetan for Ladakh? किस ट्रीटी के तहत उसका खत्म हो गया था जो विवाद था लद्दाख के ऊपर सिखों और तिब्बतियों के बीच में? तो कौन सी ट्रीटी के तहत खत्म हुआ था? तो treaty of Chushul. Answer is A. इसमें जो सिख और जो तिब्बतन थे उनके बीच में जो विवाद था लद्दाख के ऊपर उसको खत्म कर दिया गया था। तो कब किया था ये ट्रीटी? कब हुआ था? एटीन, 1842 में। जो ट्रीटी ऑफ लाहौर है ये कब हुआ था? 9 मार्च 1846 को हुआ था। और treaty of Amritsar, treaty of Amritsar हुआ था 16 मार्च 1846 को। और ट्रीटी ऑफ अमृतसर को ट्रीटी ऑफ कश्मीर सेल भी कहा जाता है। Which Namgyal ruler played and popular the polo start in Ladakh? वो कौन से नमग्याल रूलर थे जिसने खेला था और पॉपुलर किया था पोलो स्पोर्ट्स को लद्दाख में? वो कौन से किंग थे? तो कौन से किंग थे? सिवांग। जो सिवांग किंग थे ये इन्होंने खिलवाया था, गेम करवाया था पोलो और उसको पॉपुलर किया था लद्दाख रीजन में। Which why the first dynasty to establish the independence ruler in Ladakh? वो कौन सी पहली डायनेस्टी थी जिसने एस्टेब्लिश किया था first independent rule in Ladakh में? तो कौन सी डायनेस्टी थी वो? लाचिन। इसने फर्स्ट ये इंडिपेंडेंट डायनेस्टी थी लद्दाख में। Answer is A. Ladakh was added to the Sikh empire by which military general? जो लद्दाख को इसके साथ सिख एम्पायर लद्दाख को मिला लिया गया था जम्मू के साथ में, तो वो सिख एम्पायर कौन थे जिसने मिलाया था?
के मिलिट्री कमांडर। तो कौन थे? जनरल जोरावर सिंह। जनरल जोरावर सिंह जो मिलिट्री कमांडर थे सिख एम्पायर के, उसी समय जो है लद्दाख को मिला लिया गया था कश्मीर, जम्मू एंड कश्मीर में, कश्मीर रीजन में के साथ में। When did Maharaja Hari Singh become king of Jammu and Kashmir? Maharaja Hari Singh जे जम्मू के, जम्मू कश्मीर के किंग बने थे, कब बने थे? 1925 को। 1925 को जे महाराजा हरि सिंह किंग बने थे जम्मू एंड कश्मीर के। Which was the quit Kashmir movement started? Quit Kashmir movement start किया गया था, कब किया हुआ था ये? ये हुआ था 1946 को। 1946 को क्विट कश्मीर मूवमेंट स्टार्ट हुआ था। In which year Tibetan religion leader sought refugees in India due to Chinese invasion in Tibet? जब चाइनो, चाइनियों ने आक्रमण कर दिया था तिब्बत के ऊपर, तो जो तिब्बत, तिब्बतियन थे वो भारत में आना, रिफ्यूजीज आना शुरू हो गए थे। तो कब किया था? तो 1959 में। 1955 में जब कश्मीर ने, चाइनीज ने इन्वेशन किया था तिब्बत के ऊपर, तो वहाँ से जो तिब्बत के थे लोग वहाँ कश्मीर आने में, जम्मू कश्मीर आने में शुरू हो गए थे। तो आंसर इज 1959 में। When were the election for Praja Sabha held for the first time in Kashmir? जो प्रजा सभा की इलेक्शन थी जो पहले फर्स्ट टाइम में कश्मीर में हुई थी, कब हुई थी ये? 1934 को। आंसर इज ए। इस इलेक्शन में जो किसकी, किसने करवाई थी ये? महाराजा हरि सिंह के, महाराजा हरि सिंह के टाइम में हुई थी। हरि सिंह के टाइम में हुई। इसमें क्या हुआ था? 33, जो 33 है इलेक्टेड सीट थी, सीट थी और इसमें 33 इलेक्टेड सीट थी, 30 नॉमिनेटेड सीट थी और जो 12 सीट थी एक्स ऑफिसो थी, 12 ex officio. When did the India launch a complaint to UNO security for the Pakistan aggression? जो भारत ने ये कंप्लेंट डाल-, डाली थी यूएनओ सिक्योरिटी काउंसिल में, किसकी? पाकिस्तान अग्रेशन की कंप्लेंट डाली थी। और कब डाली थी ये? ये डाली थी 1 जनवरी 1948 को। 1 जनवरी 1948 को जो इंडिया ने कंप्लेंट डाली थी यूएनओ सिक्योरिटी काउंसिल में पाकिस्तान के खिलाफ।
Sheikh Abdullah took oath as a prime minister of Kashmir in which year? जो शेख अब्दुल्ला थे उन्होंने शपथ ली थी प्राइम मिनिस्टर की, कश्मीर के प्राइम मिनिस्टर की, कौन से सन में ली थी? तो कौन से सन में? 17 मार्च 1948, 17 मार्च 1948 में जो शेख अब्दुल्ला थे उन्होंने ओथ लिया था कश्मीर का as a prime minister. When was the state of Jammu and Kashmir added to the Indian Union? जब जम्मू कश्मीर को ऐड किया गया था भारतीय संघ के साथ, वो कौन सी डेट में किया था? कौन सी डेट में जो जम्मू कश्मीर को मिला लिया गया था इंडियन यूनियन के साथ में? 26 अक्टूबर 1947 को। 26 अक्टूबर 1947 को उसको ऐड कर लिया गया था कश्मीर को, जम्मू एंड कश्मीर को इंडिया, इंडियन यूनियन के साथ में। Who initiated the demonstration against Hari Singh for the first time in Kashmir? किसने शुरुआत की थी, किसने जो है जिसका विरो-, विरोध किया था हरि सिंह का फर्स्ट टाइम कश्मीर में? तो किसने किया था? अब्दुल, शेख अब्दुल ने जो फर्स्ट टाइम इसने डेमोन्स्ट्रेशन उसका विरोध किया था, उसके खिलाफ हो गए थे कश्मीर रीजन में, खिलाफ विद्रोह किया था हरि सिंह के खिलाफ। Answer is A. Which battle was fought between the armies of India and Pakistan for Kashmir? वो कौन सी लड़ाई लड़ी गई थी भारत के आर्मी के द्वारा और पाकिस्तान के बीच कश्मीर के लिए? तो कौन सी थी? The battle of Saltang. Battle of Saltang लड़ी गई थी। ये कब लड़ी थी? सेवन्थ नवंबर 1947 को। What was the winter capital of Ladakh during Dogra ruler? Dogra ruler के दौरान जो विंटर कैपिटल थी लद्दाख की, तो कहाँ थी? स्कर्दू में। Answer is C. Which was the was the submit to Hari Singh in 1942 at Mujahid Majlis by Sheikh Abdullah? जो मुजाहिद मजलिस था जो शेख अब्दुल्ले के द्वारा सबमिट किया गया था हरि सिंह को, ये डेमो, ये एक मेमोरेंडम भेजा गया था 1947, 1944 को शेख अब्दुल्ले के द्वारा। कि कौन सा मेमोरेंडम था? मुजाहिद मजलिस। तो हरि सिंह को भेजा गया था। वो क्या मेमोरेंडम था? मेमोरेंडम क्या था वो? नया कश्मीर प्लान। नया कश्मीर प्लान ये एक मेमोरेंडम था, न्यू कश्मीर। ये शेख अब्दुल्ले के द्वारा हरि सिंह को सबमिट किया गया था 1944 में।
Who first establish the high schools and college in Jammu and Kashmir? जो किसने एस्टेब्लिश किया था पहले high school and college Jammu Kashmir में, किसके शासनकाल में था? महाराजा प्रताप सिंह के शासनकाल में। जो महाराजा प्रताप सिंह के शासन कब था? 1885 से लेके 1925 के बीच इसका शासनकाल रहा और इसी के बीच high schools and college establish किए गए थे जम्मू एंड कश्मीर में। The Gandhara school of art was influenced by the art from which of the following European country? वो गंधार स्कूल ऑफ आर्ट है जो प्रभावित हुआ था कौन से यूरोपियन कंट्रियों से? तो जो यूरोपियन कंट्री कौन सा था? ग्रीस। जो ग्रीस जो यूरोपियन कंट्री है जो गंधा-, गंधार स्कूल ऑफ आर्ट इसी से इन्फ्लुएंस था। तो answer is D. The Indian American mathematician has been awarded the 2023 international prize in statistics. जो इंडिया और इंडिया और अमेरिका के मैथेस-, मैथमेटिशियन थे उसने अवार्ड मिला उनको 2023 इंटरनेशनल प्राइज इन स्टैटिस्टिक्स। वो कौन से मैथमेटिशियन थे? तो sir Radha Krishna Rao. Answer is A. If you like this video please subscribe my channel. Thanks for watching.